पाकिस्तान वालों मुझे जरा एक बात बता देना, तुम लोग क्या खिला के पैदा करते हो भाई? मतलब एक नसीम शाह कम था, ये उबैद शाह आ गया है। बल्लेबाज बोलेगा कि भाई मैं बैटिंग करना छोड़ दूं क्या? आज इस बंदे ने 44 रन देकर 5 विकेट लिया है। और आप लिटरली बताओ, आज पाकिस्तान पूरा मैच हारा हुआ था, 155 रन बनाया था, 156 रन का टारगेट था भाई साहब। कोई सोच भी नहीं सकता था कि यहां से पाकिस्तान की टीम जीत जाएगी। अबे नसीम, नसीम शाह का ये भाई है, एक नसीम शाह ने तो वैसे भी जीना हराम कर रखा है बल्लेबाजों का, मतलब उसका बॉल तो खेल नहीं पाता ये बटलर, एलेक्स हेल्स वगैरह। समझ में नहीं आ रहा था टी ट्वेंटी विश्व कप के फाइनल में, समझ में नहीं आ रहा था। उसको छोड़ो, सूर्या को समझ में नहीं आ रहा था। और जब डेब्यू किया था ना इस नसीम शाह, भाई विराट के सामने, विराट खुद बोल रहा था, विराट भी स्ट्रगल कर रहा था नसीम शाह के सामने। ऐसा गेंदबाज नसीम शाह, और इसका अब छोटका भाई भाई है आगे उबैद शाह, एक और है वो हुनैन शाह भी नाम है उसका, वो भी खेल रहा है, वो मझला भाई है, वो छोटका भाई है ये। मतलब कि पेस फैक्ट्री पैदा कर रखे हैं भाई पूरा का पूरा। इतना गजब की आज गेंदबाजी की है इस बंदे ने, और टूर्नामेंट का हाईएस्ट विकेट टेकर बंदा है ये। गजब की गेंदबाजी किए जा रहा है। इंडिया और पाकिस्तान के खिलाड़ियों का जलवा है अंडर 19 विश्व कप में इस बार का। हमारे यहां पे भी एक और है मुशीर खान बल्लेबाज, भाई साहब क्या बल्लेबाजी कर रहा है, बंदे ने 2 सेंचुरी मारी हुई है, ठीक है। गेंदबाजी में हमारे पास एक पांडे जी हैं, वो भी कमाल की गेंदबाजी कर रहे हैं। और उधर से पाकिस्तान की तरफ से ये आ गए, उबैद शाह आ गया, गजब का गेंदबाज है भाई साहब, गजब का। और मैं लिखवा के ले लो, अगर ये बंदा अपनी फिटनेस पे काम किया और हमेशा फिट रहा और पाकिस्तान को प्रियोरिटी इन्होंने दिया, अपनी टीम को प्रियोरिटी दिया, पैसे के पीछे नहीं भागा, मैं बता रहा हूं ये उबैद शाह पाकिस्तान का आने वाले टाइम में one of the finest talent कहलाने वाला है। टैलेंट तो है ही, लेकिन लेजेंड भी बन जाए तो इस बात में कोई हैरानी नहीं होगी। बस यह है कि इनको फिट रखो और ये फ्रेंचाइजी लीग, सॉरी लीग वगैरह जो है ना, बंद करो, बंद करो खिलवाना, ज्यादा नहीं, बस 2 ही फ्रेंचाइजी लीग खिलवा लो और बाद बाकी पाकिस्तान टीम के लिए खिलवाओ, टेस्ट के लिए खिलवाओ, टेस्ट के लिए, टी ट्वेंटी के लिए नहीं, टेस्ट के लिए खिलवाओ। और टेस्ट में आप बॉलर निकालो, जैसे हमारे पास जसप्रीत बुमराह है, मोहम्मद शमी है, सिराज है, वैसे करो। ऐसे ही तो होता है टैलेंट पे इन्वेस्टमेंट भाई, ऐसे ही होता है। और उबैद शाह की मैंने गेंदबाजी देखी, आज का मैच मैं नहीं देख पाया, लेकिन गजब की गेंदबाजी करता है, अच्छा एक्शन भी है, कमाल का स्मूथ एक्शन है, मजा आता है देखने में उसको, उबैद शाह को। तो मैं वही बोल रहा हूं कि भाई क्या खिला के पैदा करते हो यार, क्या खाता है कि इतनी बाजुओं में इतनी ताकत होती है, आते ही 145, 140 प्लस फेंकने लगता है। और हमारे यहां पे देखो स्पिनर वगैरह सब भागते हुए रहते हैं।
स्पिनर वगैरह रहते हैं, ऐसे तो विकेट लेंगे पेटीएम गुटका सीरीज में। जिस दिन मैच में चाहिए होगा विकेट उस दिन गजब की धुनाई होती है, गजब की धुनाई होती है। धुनाई हर गेंदबाज की होती है, पाकिस्तान के गेंदबाजों की भी होती है, बट एक एग्जाम्पल मैं दे रहा हूं कि यार अगर गेंदबाज के पास पेस ना हो तो वो तो स्पिनर ही है ना, फिर तो फिर तो लानत ही है। हाँ, आपके पास वेरिएशन होना चाहिए, वेरिएशन बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आप 145 फेंक ले रहे हैं तो अगर आप 145 फेंकते हैं तो आपके पास 125 का गेंद डालने का भी हुनर होना चाहिए। उवैस शाह में है, बस थोड़ा और पॉलिश होने की जरूरत है। और देखो ये बंदा ना खिल के निकला तो मेरा नाम बदल के रख देना। गजब का गेंदबाज है यार। ऐसे ही नहीं, ऐसे ही थोड़ी कहता है पाकिस्तान, पेस फैक्ट्री है भाई वहां पे। बस यही मुझे बताना कि क्या खिला के पैदा करते हो ऐसे ऐसे गेंदबाजों को। आज 5 विकेट लिया, वरना शर्मनाक हार होती पाकिस्तान की, शर्मनाक हार। बांग्लादेश के हाथों तुम लोग हारना चाहोगे, कोई भी हारना नहीं चाहेगा। बहरहाल इस वीडियो में बस इतना ही। फ्यूचर के लिए बेस्ट विशेज है भाई। उबैद को देखूंगा इस बार इस्लामाबाद यूनाइटेड में है ना, पीएसएल में देखता हूं।